नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सिर्फ 38 प्रतिशत ही हो सकी धनरोपनी, उच्च स्तरीय बैठक जल्द। Jharkhand में सामान्य से कम हुई बारिश ने किसानों के साथ ही कृषि विभाग को भी चिंता में डाल दिया है। आंकड़ों का अध्ययन किया जा रहा है, जिसके बाद विभाग कोई फैसला लेगा। फिलहाल जो ताज़ा आंकड़े हैं वह चिंताजनक हैं। राज्य में अभी तक सामान्य से 38 प्रतिशत कम हुई मानसून की बारिश की वजह से कृषि पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। स्थिति अभी भी कमोवेश 2022 वाली है। बता दें 2022 में राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सुखाड़ प्रभावित घोषित किया गया था। कृषि निदेशालय के अनुसार इस साल पिछले वर्ष की अपेक्षा स्थिति थोड़ी बेहतर जरूर है, लेकिन आच्छादन का इस वर्ष का रिपोर्ट भी चिंताजनक ही है। राज्य के 24 में से सिर्फ तीन जिले साहेबगंज, गोड्डा और सिमडेगा में सामान्य वर्षपात हुई है, जबकि बाकी के 21 जिलों में सामान्य से कम मानसूनी वर्षा की वजह से राज्य में खेती प्रभावित हुई है। बता दें, चतरा में लगभग सुखाड़ वाली स्थिति पूरी तरह से है। मौसम केंद्र Ranchi के ताज़ा मानसून रिपोर्ट के अनुसार 1 जून 2023 से 16 अगस्त 2023 तक राज्य के 24 में से 21 जिलों में अभी भी वर्षपात सामान्य से कम है। Cm Hemant को ईडी ने भेजा समन, 24 अगस्त को पूछताछ। जमीन घोटाला मामले में Jharkhand के Cm Hemant सोरेन को समन भेजा गया है। ईडी ने हेमंत सोरेन को 24 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले ईडी ने सोरेन को 14 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन सोरेन कुछ जरूरी काम का हवाला देकर ईडी के सामने पेश नहीं हुए। अब ईडी ने 24 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया है। बता दें, यह पहली बार नहीं है जब ईडी ने हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले भी ईडी ने सोरेन को एक बार तलब किया था। इससे पहले नवंबर 2022 में भी ईडी ने अवैध खनन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ की थी। हेमंत सोरेन दो अलग अलग मामलों में ईडी की जांच के घेरे में हैं। नक्सल मुक्त होगा प्रदेश, सीआरपीएफ महानिदेशक ने बढ़ाया जवानों का हौसला। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक डॉक्टर सुजय लाल थाउसेन दो दिवसीय Jharkhand दौरे पर आए और यहां चल रहे नक्सल विरोधी अभियान का जायजा भी लिया। वे अपने Jharkhand दौरे के क्रम में पश्चिम सिंहभूम के घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में चल रहे सुरक्षा बलों के कैंप तक भी पहुंचे और वहां तैनात जवानों व अधिकारियों का उत्साह भी बढ़ाया। डीजी डॉक्टर थाउसेन ने कहा है कि Jharkhand में माओवादी अपने अंतिम पड़ाव पर हैं, कुछ सीमित क्षेत्रों में ही गैर कानूनी गतिविधियों को अंजाम दे रहे हैं। उनकी गतिविधियों पर शीघ्र अंकुश लगाया जाएगा और उन पर निर्णायक जीत होगी। डीजी ने अभियानों में शामिल जवानों और अधिकारियों की बहादुरी व उनके शौर्य के प्रशंसा करते हुए उनका उत्साह वर्धन किया है।
कुआं धंसान हादसा, पीएम से पीड़ित परिवारों की सहायता का आग्रह। Ranchi के सिल्ली में हुए कुआं धंसान हादसे में पीड़ित परिवार की मदद के लिए सुदेश महतो ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मदद की मांग की है। उन्होंने ट्वीट कर मदद का आग्रह किया है। राजधानी के सिल्ली विधानसभा क्षेत्र के पिस्का गांव में हुए कुआं धंसान हादसे में छह लोगों की मौत हो गई। इस मामले में सिल्ली विधायक और आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हादसे में प्रभावित लोगों के परिजनों की मदद की गुहार लगाई है। सुदेश महतो ने ट्वीट करते हुए प्रधानमंत्री से मदद का आग्रह किया। सुदेश महतो ने अपने ट्वीट में लिखा कि उनके विधानसभा क्षेत्र सिल्ली ते पिस्का गांव में एक दर्दनाक हादसा हुआ है, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई। गांव के कुआं में एक पशु गिर गया था, उसे बचाने की कोशिश करते हुए सात लोग कुएं में उतरे। इसी दौरान कुएं की मिट्टी धंस गई और सभी के सभी लोग दब गए। पूर्व विधायक अमित महतो को मिली जमानत। Jharkhand विधानसभा घेराव मामले में सिल्ली के पूर्व विधायक अमित महतो को बेल मिल गया है। हालांकि अभी भी उन्हें जेल में ही रहना होगा। 3 अगस्त 2022 को विधानसभा सत्र के दौरान पूर्व विधायक ने अपने सहयोगियों के साथ विधानसभा का घेराव किया था। बता दें, सिल्ली के पूर्व विधायक अमित महतो को कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। विधानसभा घेराव मामले में Ranchi सिविल कोर्ट ने उन्हें बेल दे दिया है। 3 अगस्त 2022 को विधानसभा सत्र के दौरान उनके और उनके सहयोगियों के द्वारा विधानसभा घेराव किया गया था। इस मामले में सरकार द्वारा धुरवा पुलिस स्टेशन में केस संख्या 208/22 के तहत पूर्व विधायक पर केस दर्ज किया गया था। इसी मामले में शुक्रवार को न्यायाधीश एस एन शहजाद की अदालत में सुनवाई हुई, जिसका फैसला शनिवार को आया है। डुमरी का चुनावी जंग। डुमरी विधानसभा उपचुनाव को लेकर कई प्रत्याशी मैदान में हैं। सभी अपने अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं। एनडीए से जहां यशोदा देवी मैदान में हैं, तो वहीं सत्ताधारी गठबंधन की ओर से मंत्री बेबी देवी पहली बार चुनाव लड़ रही हैं। इस उपचुनाव में और भी कई प्रत्याशी मैदान में हैं। बता दें, डुमरी विधानसभा उपचुनाव के बेहद ही दिलचस्प होने की उम्मीद है। 5 सितंबर को होने वाले उपचुनाव में कई दिग्गजों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। एक तरफ Jharkhand सरकार के मंत्री और दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी चुनाव मैदान में है, वहीं दूसरी ओर आजसू से दूसरी बार चुनाव मैदान में उतरी यशोदा देवी ताल ठोक रही है। इन सब के बीच असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी से अब्दुल मोबिन रिजवी इन दोनों के खेल को बिगाड़ने में जुटे हुए हैं। रविवार को होगा पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की प्रतिमा का अनावरण। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव रविवार को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की प्रतिमा का अनावरण करेंगे। धुरुआ एचईसी परिसर के वरिष्ठ नागरिक उद्यान में लगी ये प्रतिमा कई मायनों में खास है। बता दें, रविवार 20 अगस्त को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती मनाई जाएगी। इसको लेकर Jharkhand में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में 25 दिसंबर 2021 को Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की प्रतिमा लगाने का शिलान्यास किया था।
वहां रविवार को पूर्व पीएम राजीव गांधी की प्रतिमा का अनावरण वित्त मंत्री करेंगे। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती पर इसे एक दूरदृष्टता नेता के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि करार देते हुए डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि आज तकनीक की दुनिया में भारत जो तरक्की की है वह पूर्व पीएम राजीव गांधी की ही then है। Jharkhand में बर्ड फ्लू का मरीज मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। Jharkhand में इंसानों में बर्ड फ्लू का पहला मरीज मिल गया है। इसकी पुष्टि रिम्स प्रबंधन ने कर दी है। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग अपनी तैयारियों में जुट गया है। रिम्स में शुक्रवार को पलामू जिले के रामगढ़ की नौ महीने की एक बच्ची में ये इन्फेक्शन पाया गया। इसके बाद रिम्स प्रबंधन ने तुरंत ही प्रचार प्रसार के माध्यम से पूरे शहर में सूचना फैला दी। इससे जुड़ी सावधानियों को लेकर भी लोगों को जानकारी उपलब्ध कराई जा रही है। संगठित आपराधिक गिरोह के खिलाफ एटीएस की कार्रवाई। Jharkhand एटीएस ने छापेमारी कर रुद्र महतो गिरोह के सरगना समेत चार अपराधियों को धर दबोचा है। एटीएस को अपराधियों से पूछताछ में कई अहम जानकारी मिली है। रुद्र महतो गिरोह के अपराधी कोयला व्यवसायियों को धमका कर रंगदारी की मांग करता था। बता दें, Jharkhand में संगठित आपराधिक गिरोह के खिलाफ एटीएस की कार्रवाई लगातार जारी है। इसी कड़ी में एटीएस ने रुद्र गिरोह के सरगना सहित चार अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरोह में शामिल अपराधी रामगढ़, चतरा और लातेहार जिले में कोयला व्यवसायियों से रंगदारी वसूलने और कारोबारियों को धमकाने का काम करते थे। मवेशियों में वायरल बीमारी, एक करोड़ पशुओं के टीकाकरण का लक्ष्य। Jharkhand में मवेशियों को एफएमडी बीमारी से बचाने के लिए टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। इसके लिए अलग अलग टीम बनाकर पदाधिकारियों और कर्मियों को पशुओं के टीकाकरण के कार्य में लगाया गया है। कर्मी गांव-गांव पहुंचकर मवेशियों का टीकाकरण कर रहे हैं। बता दें, मवेशियों को वायरल बीमारी एफएमडी से बचाने के लिए टीकाकरण का तीसरा चरण शुरू हो गया है। सरकार का लक्ष्य पशुपालकों को आर्थिक नुकसान से बचाने और पशुओं को एफएमडी से बचाने के लिए एक करोड़ पशुओं को वैक्सीन करने का है। मछली पालने वालों को प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना से होगा लाभ। Jharkhand में मछली पालन करने वाले किसानों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। इससे उत्साहित मत्स्य विभाग भी उनकी खूब मदद कर रहा है। मत्स्य विभाग नई सदी की नई सौगात, मछली से हो पैसों की बरसात के स्लोगन के साथ कार्य में जुटा हुआ है। राज्य के गठन के बाद से अब तक मछली उत्पादन 20 गुना बढ़ गया है। बता दें, इसी वर्ष 3.30 मैट्रिक टन मछली के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत किसानों को सब्सिडी पर कई सुविधाएं प्रदान की जा रही है ताकि उन्हें आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाया जा सके। मत्स्य निदेशक एच एन द्विवेदी ने कहा है कि मछली पालन में राज्य की महिलाओं को 60% तक सब्सिडी दी जा रही है।
चाईबासा महिला कॉलेज में छात्रों ने किया हंगामा। Jharkhand के चाईबासा महिला कॉलेज में शनिवार को यूजी सेमेस्टर वन के विद्यार्थी परीक्षा देने पहुंचे, लेकिन सीटिंग अरेंजमेंट नहीं होने के कारण विद्यार्थी आक्रोशित होकर हंगामा करने लगे। इसके बाद आनन फानन में जहां जगह मिली, महिला कॉलेज प्रबंधन ने बच्चों को परीक्षा के लिए बैठाना शुरू किया। इसी दौरान एक कमरे में सीट से अधिक बच्चे पहुंच गए। इसके बाद फिर से हंगामा शुरू हो गया और इतना बढ़ा कि टाटा कॉलेज के लगभग 40 से 50 विद्यार्थी गेट पर आकर हंगामा करते हुए पोस्ट ऑफिस चौक तक पहुंच गए। महिला कॉलेज की व्यवस्था के विरोध में विद्यार्थियों ने सड़क जाम कर बीच सड़क पर ही बैठकर परीक्षा यहीं पर देंगे कहकर नारेबाजी करने लगे। इसकी जानकारी होते ही कोल्हान विश्वविद्यालय, टाटा कॉलेज चाईबासा, महिला कॉलेज चाईबासा में हड़कंप मच गया है। बीजेपी नेता राजेंद्र साहू हत्याकांड में टीएसपीसी के रीजनल कमेटी मेंबर ने कराई हत्या। Jharkhand के लातेहार में जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष सह भाजपा नेता राजेंद्र साहू हत्याकांड का लातेहार पुलिस ने उद्भेदन कर दिया है। पुलिस ऑफिस में प्रेस वार्ता करते हुए लातेहार एसपी अंजनी अंजन ने बताया है कि राजेंद्र साहू की हत्या टीएसपीसी के रीजनल कमेटी मेंबर आक्रामक गांझू ने शूटरों को पचास हजार रुपये देकर हत्या कराई थी। शूटरों ने पुलिस के समक्ष इस बात को स्वीकार किया है। इस मामले में लातेहार पुलिस ने दो शूटर समेत चार को गिरफ्तार किया है। धनबाद में अब तक 1500 करोड़ से अधिक के लोन बांटे गए। स्वरोजगार हो या उच्च शिक्षा अथवा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने की योजना, सभी के लिए जिले में लोन मिल रहे हैं। पाँच वर्षों की बात करें तो जिले में 1500 करोड़ रुपए से भी अधिक का लोन दिया गया है। इससे लोगों ने स्वरोजगार किया है और कुछ ने उच्च शिक्षा पाई है। इसके साथ साथ महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए शुरू की गई योजनाओं के लिए भी लोन दिए जा रहे हैं। इसमें जेएसएलपीएस की ओर से चलाई जाने वाली योजनाएं भी शामिल हैं। बता दें, जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार जिले के 1700 से भी अधिक महिला स्वयं सहायता समूहों को 25.84 करोड़ रुपए का लोन दिया गया है। सीआरपीएफ जवान ने अपनी सर्विस राइफल से गोली मारी। लोहरदगा जिले के केकरांग पिकेट में तैनात सीआरपीएफ एक सौ अंठावन बटालियन के जवान 38 वर्षीय जगदीश प्रसाद मीना ने अपनी सर्विस इंसास राइफल से गोली मार ली है। उन्होंने केकरांग पिकेट में संतरी ड्यूटी के दौरान खुद को गोली मारी। सीआरपीएफ एक सौ अंठावन बटालियन के कमांडर राहुल कुमार ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। धन्यवाद।